जय माता रानी, जय भोलेनाथ। नमस्ते दोस्तों, neeta vikram चैनल में मैं नीता आप सबका स्वागत करती हूँ। आप सभी को हरतालिका तीज व्रत की हार्दिक शुभकामनाएं। जगदम्बा गौरी आपके पति को दीर्घ आयु दें। इस प्रकार से माता पार्वती का ध्यान करते हुए हम आज का वीडियो जल्दी से शुरू करते हैं। शिवाय मंगलाय शिवरूपे जगन्मये शिवे कल्याण दे नित्यम शिवरूपे नमोस्तुते। शिवरूपे नमस्तुभ्यं शिवाय सततम नमः। नमस्ते ब्रह्मचारिण्ये जगदात्रेय नमो नमः। हर प्रकार से अपने भक्तों की मनोकामना पूरी करने वाली माँ पार्वती आप सबके पतियों की दीर्घ आयु दे और आप सबकी सभी मनोकामनाएं पूरी करें। दोस्तों, हरतालिका तीज का व्रत आप सभी करने वाले हैं, तो आज आपके लिए मैं लेके आई हूँ हरतालिका तीज के व्रत के शुभ मुहूर्त के विषय में जानकारी। हरतालिका तीज के व्रत का पूजा पाठ आपको कब करना है ये जानकारी मैं आपको बताऊंगी, साथ ही मैं आपके बहुत सारे प्रश्नों के जवाब। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। यदि किसी कारण से हरतालिका तीज का व्रत आपके घर परिवार में नहीं होता है, जैसे कि सास ने पहले से इस व्रत को नहीं उठाया हुआ है, आपके परिवार में हरतालिका तीज का व्रत खोटा है, तो आप क्या करें? दोस्तों, जो चीज़ आपके घर परिवार में नहीं होती उसे आप सबके विरुद्ध जाके मत करिए, क्योंकि इससे परिवार में तनाव उत्पन्न होता है और पूजा पाठ का पूर्ण फल भी नहीं मिलता। देखिए, आप सुहागिन स्त्री हैं, इसलिए आप एक कार्य ज़रूर कर सकती हैं। जहां महिलाएं हरतालिका तीज का व्रत पूजा पाठ करती हैं, आप वहां जाएं, पूजा पाठ में हिस्सा लें, हरतालिका तीज के व्रत की कथा को सुनें। ऐसा करने मात्र से आपको एक हज़ार अश्वमेध यज्ञ के व्रत के फल की प्राप्ति होती है। ऐसा स्वयं कथा के अनुसार कथन है जो मैं आपको बता रही हूँ। तो दोस्तों, आपको अपना दिल छोटा करने की ज़रूरत नहीं है। आप पूजा पाठ में बढ़ चढ़ के हिस्सा लें, भोलेनाथ को प्रार्थना करें और उनसे अपनी पूजा ग्रहण होने का आशीर्वाद मांगें। अब दोस्तों, हम बात करते हैं हरतालिका तीज के व्रत का शुभ मुहूर्त क्या है। भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष में हस्तयुक्त तृतीया तिथि के दिन पे हरतालिका तीज का व्रत करा जाता है। वर्ष 2021 में 9 सितंबर 2021 गुरुवार के दिन पे हरतालिका तीज का पूजन और व्रत होगा। जब आप सुबह उठ के व्रत का संकल्प लेंगे तो ये आपको किस समय लेना है। सुबह पूजा का शुभ मुहूर्त है पाँच बज के तैंतीस मिनट से लेके आठ बज के दो मिनट पे। और जैसा कि आप सबको पता है, हरतालिका तीज का विशेष पूजन शाम में होता है, जिसे हम प्रदोष काल बोलते हैं। तो शाम में आप छः बजे से लेके आठ बज के उन्नीस मिनट के बीच में अपनी पूजा शुरू करें, यानी स्टार्ट कर दें। दोस्तों, शुभ मुहूर्त में पूजा शुरू करने से संपूर्ण फल की प्राप्ति होती है। तो आप कोशिश करके इस बीच में अपने पंडित जी को घर पर बुला लें या खुद पूजा अगर आप करती हैं तो इसी समय के बीच में अपना पूजा पाठ करना शुरू कर दें। दोस्तों, तीज व्रत की पूजा का अधिकतम सामान मैंने अपने कई पिछले वीडियो में बताया हुआ है, आप चाहें तो जाके देख लें। बाकी आप देख सकते हैं यहाँ पे हरतालिका तीज के पूजन में सबसे ज़्यादा मुख्य है भगवान भोलेनाथ शिव जी का एक शिवलिंग, जिसे हम पार्थिव शिवलिंग कहते हैं, उसको लेके हम पूजन करते हैं। पार्थिव शिवलिंग आप मार्केट से मिट्टी का बना हुआ शिवलिंग ले आएँ या फिर आप अपने घर में ही जो मिट्टी है उससे इस शिवलिंग को बना लें और इसी का पूजन करें, क्योंकि माँ पार्वती ने इसी शिवलिंग का पूजन करके व्रत इत्यादि करने का जो उत्तम फल वर्णन करा है वही आपको हरतालिका तीज का पूजन करने से प्राप्त होता है। इस दिन पे जो लोग बहुत लंबी बड़ी पूजा नहीं कर सकते वह एक आध दिन पहले ही थोड़ी-थोड़ी तैयारी करके रख दें। जैसे घर में जो पकवान वगैरह बनते हैं उन्हें एक दिन पहले बना लें। केवल पंचामृत जिस दिन पूजन है उस दिन पे बनाएं और उस दिन पे दोस्तों जिस दिन पूजन है उसी दिन पे आप जो अपना पूजा का सामान है थाली वाली सब उसी दिन पे लगाइए। बाकी आप तैयारी एक आध दिन पहले करके रख दीजिए। जैसे कि आप जो फूल माला और बेलपत्र इत्यादि ये सब लेके आना चाहते हैं तो एक दिन पहले लाके इन सबको साफ़ करके रख दें अगले दिन, जिससे आपको पूजा पाठ में बिल्कुल भी देरी ना हो। अब दोस्तों हरतालिका व्रत का पूजन आप बहुत सारी स्त्रियां एक साथ मिलके करती हैं, तो इसमें आपको अपना क्या-क्या सामान चढ़ाना होता है, यानी सब लोग तो पूजा में बहुत सारा सामान चढ़ाते हैं पर हमें क्या चढ़ाना होता है। तो यदि जैसे आप और आपकी सास आपके घर के अलग-अलग लोग पूजन कर रहे हैं तो आपको अपने हाथ से पंचामृत ज़रूर चढ़ाना चाहिए, क्योंकि ये भोलेनाथ का अभिषेक होता है और आप देख सकते हैं अभिषेक करने से भोलेनाथ प्रसन्न होते हैं और वर देते हैं। तो आपको अपने हाथ से भोलेनाथ पे पंचामृत अवश्य चढ़ाना चाहिए। सबको अपने अपने हिस्से का सुहाग का सामान ज़रूर देना चाहिए। जैसे अगर आपकी सास पूजन कर रही हैं तो वो अपने हिस्से का सुहाग का सामान दें, अगर आप पूजन कर रही हैं तो आप अपने हिस्से का सुहाग का सामान दें। छोटे-छोटे सुहाग के पूड़े मार्केट में मिलते हैं, आप वो ले आएँ, वरना चूड़ी, बिंदी, लिपस्टिक, मेहंदी, ये जो छोटी-छोटी चीज़ें हैं ये सब लाके आप इन्हें पूजा में माता गौरी को ज़रूर चढ़ाएं। इस तरह से सुहाग का सामान और पंचामृत, ये दो चीज़ें बहुत ही इंपॉर्टेंट होती हैं और फूल, ये सब चीज़ें आप लेके पूजन ज़रूर करें। परंतु दोस्तों कई लोग एक छोटी सी गलती कर देते हैं जिसके कारण उनके हरतालिका जो व्रत का पूजन होता है वो पूरा नहीं होता। कोई भी पूजा जब हम करते हैं तो हमारी पूजा जब पूर्ण हो जाती है तो हम पंडित जी को संकल्प दे के कुछ पैसे या दक्षिणा ज़रूर देते हैं। तो जब भी आप हरतालिका तीज व्रत पूजन करें कि हमारे, हमने ये व्रत करा था, इसका ये संकल्प है जिससे कि हमारा व्रत पूर्ण हो जाए। इस प्रकार से आप पंडित जी को कुछ संकल्प लेके दक्षिणा ज़रूर दें। दान पुण्य करने से ही आपके व्रत का संपूर्ण फल आपको प्राप्त होता है। अब आप लोगों के जो सवाल आ रहे हैं, चलिए हम उन पे से आपको सभी बातों का जवाब दे देते हैं कि हरतालिका तीज के दिन पे यदि किसी को अशुद्धि है, पीरियड्स आ गए हैं, तो वो क्या करे, क्या पाँचवें दिन पूजन कर सकते हैं? जी देखिए, पूजा पाठ एक ऐसी चीज़ है जिसमें श्रद्धा, विश्वास, साफ सफाई, इन सब चीज़ों का बहुत ध्यान रखा जाता है। अब यदि आप ये सोचें कि आ, मेरे पीरियड्स जल्दी बंद हो जाते हैं पर बाद में थोड़ा बहुत कभी ऐसे ही हो जाता है, तो ऐसे में भूल कर भी हमें पूजा पाठ नहीं करनी चाहिए। देखिए, साफ़ सफाई का ध्यान यदि आप पूजा में नहीं रखते तो इसके कारण आपको बहुत सारे नेगेटिव रिजल्ट भुगतने पड़ते हैं। तो बिल्कुल भी ऐसा मत करिए कि आप पूजा पाठ के काम में ऐसे समय पे जाएं जब आप अशुद्ध अवस्था में हों। दोस्तों, जब हम अच्छे से छः दिन के बाद साफ़ हो जाते हैं तो सातवें दिन सर धो के ही पूजा पाठ करने से पूजा पाठ के उत्तम फल की प्राप्ति होती है। और यदि आप पाँच दिन में साफ़ हो गए तो छठे दिन सर धोइए, परंतु पाँचवें दिन कोशिश करिए कि आप पूजा पाठ ना करें। अब दोस्तों, पूजा पाठ नहीं कर रहे हैं तो क्या हम अपने पूजा का जो सामान है वो पति बच्चों से पूजा में चढ़वा सकते हैं? बिल्कुल चढ़वा सकते हैं, बल्कि आपके घर के जो स्त्रियां हैं, जैसे आपकी सास आपके हिस्से का सामान चढ़ा सकती हैं, आपकी ननद आपके हिस्से का सामान चढ़ा सकती हैं, तो इस तरह से पूजा पाठ आप कर सकते हैं। जो लोग इस समय पे जिनका नया नया शादी हुई है वो क्या हरतालिका तीज का व्रत इस साल शुरू कर सकते हैं? बिल्कुल शुरू कर सकते हैं। आप इस साल यदि पहली बार हरतालिका तीज का व्रत रख रही हैं तो आप शुरू कर सकते हैं। इसके लिए आपको दो तीन बातों का ध्यान देना चाहिए। जब भी हम व्रत पूजा पाठ शुरू करें उस समय पे हमें शुद्ध अवस्था में होना चाहिए और हम जब पहली बार व्रत करें तो उसमें हम कुछ ऐसे आसान नियम बना लें, जैसे कि जब कभी आप गर्भावस्था में हो, कोई ऐसा समय आए जबकि आप पूरी तरह से निर्जला उपवास ना रह पाएँ, तो आप वो नियम का पालन करके अपने व्रत को करें। क्योंकि दोस्तों, ये लंबे समय चलने वाले व्रत होते हैं, तीजा का व्रत, हरतालिका तीजा का व्रत, तो इसे हम छोड़ते नहीं हैं और एक बार व्रत शुरू करने के बाद उसमें बदलाव नहीं करते। तो जब आप व्रत उठाएँ उस दिन पे थोड़ा सा फ्रूट का जूस ले लें, कोई एक आध दूध की बनी हुई थोड़ी सी मिठाई चख लें और फल खा लें, जिससे कि कभी अगर आपका स्वास्थ्य ठीक ना भी हो तब भी आप इस प्रकार के नियम करते हुए अपना हरतालिका तीज का व्रत करें और आपको पूरे पुण्य फल की प्राप्ति होती है। भगवान आपकी भक्ति के द्वारा प्रसन्न होते हैं, आपके द्वारा की हुई सेवा पूजा प्रार्थना से प्रसन्न होते हैं। देखिए, पहली बार केवल अपना नियम थोड़ा आसान बना लें, बाद में भले मन हो तो बिल्कुल निर्जला रह के, निराहार रह के इस व्रत को करें। अब जैसे कई लोग मुझसे यहाँ पे सवाल करते हैं कि हम पहले से निर्जला निराहार व्रत करते आ रहे हैं, परंतु अब हमारा स्वास्थ्य साथ नहीं देता, क्या हम कुछ खा पी के इस व्रत को कर सकते हैं? तो देखिए, जब अब आपका स्वास्थ्य आपका उतना साथ नहीं दे रहा है तो मैं आपको एक बार के लिए ये बोलूँगी कि एक बार आप तीजा व्रत का विधि पूर्वक उद्यापन करें और फिर सिर्फ भगवान की प्राप्ति के लिए या ईश्वर की प्रसन्नता के लिए हरतालिका तीज व्रत को कम नियमों के साथ रखें, तो आप जो है अपने व्रत में थोड़ा बहुत जो परिवर्तन है, जो पुण्य फल आप कर चुकी हैं, उसकी आप प्राप्ति करेंगे और साथ ही साथ आपसे व्रत में कोई गलतियां भी नहीं होंगी। भोलेनाथ शिव शंभू माता पार्वती बहुत ही थोड़ी पूजा से बहुत जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं, मनोवांछित फलों की प्राप्ति होती है। दोस्तों, तीज के दिन का जो महत्व है उसका वर्णन करना शब्दों में संभव नहीं है। हरतालिका तीज के दिन पे माँ पार्वती ने कठोर तप करके भोलेनाथ शिव शंभू को प्रसन्न करा था। स्कंद पुराण में इस व्रत का वर्णन मिलता है, जिसके द्वारा माता पार्वती सभी स्त्रियों के कल्याण के लिए उन्हें यह व्रत करने के लिए कहती हैं। तो जो भी स्त्रियां, चाहे वो सधवा हों, विधवा हों, वो इस व्रत को कर सकती हैं। इस व्रत के करने मात्र से आपके पुत्र पौत्रों की वृद्धि होती है। तो आप सभी संकल्प लेके इस व्रत को करें। दिन भर माँ पार्वती के नाम का ध्यान करें। क्रोध कलेश बिल्कुल नहीं करना चाहिए, वरना आपका व्रत खंडित हो जाता है। मैंने ऐसा कई बार देखा है, हरतालिका तीज का व्रत होता है, पानी नहीं पीते हैं और घर का थोड़ा बहुत तो काम रहता ही है, तो स्त्रियां थोड़ा चिड़चिड़ा जाती हैं, यानी घर में उनको अच्छा नहीं लगता कि कोई उनसे बात करे और वो एकदम नीरस हो जाती हैं। बस उनका मन करता है हम सो जाएं और कोई हमसे कोई बात ना करे। अगर हम काम कर रहे हैं तो हमें बहुत गुस्सा आता है। तो व्रत में उत्साह, प्रसन्नता होना बहुत ज़रूरी है, इस बात का आप ध्यान रखें। तो इस तरह से यदि आप व्रत करेंगे तभी आपको पूर्ण फल मिलेगा। इस दिन पे दिन भर भोलेनाथ माँ पार्वती का स्मरण करते रहें, दोनों के नाम का जाप करते रहें। इस दिन को हरि काली, हस्तगौरी, कोटेश्वरी इन नामों से इस व्रत को पूरे भारत में मनाया जाता है। इस दिन व्रत करने पे आपको संपूर्ण फल की प्राप्ति हो, इसके लिए अगले दिन दोपहर में अपने घर में अनाज ग्रहण करके व्रत का पारणा करना चाहिए। व्रत का पारणा अपने घर में ही खा पी के अनाज ग्रहण करके करना चाहिए, किसी और के घर का अनाज ग्रहण करके हम व्रत पारण नहीं करते हैं, क्योंकि इससे व्रत का जो पुण्य फल है वो अनाज के दाता यानी जो दूसरे इंसान जिसका हम अनाज खाते हैं उसको चला जाता है। तो इस प्रकार इन विशेष सावधानियों को ध्यान में रखते हुए आप हरतालिका तीज के व्रत को करें। यदि आपके और कोई सवाल हो तो उन्हें आप कमेंट सेक्शन में लिखें। अगले दिन दोस्तों जब रात भर में चार प्रहर की पूजा हो जाती है तो सुबह समय ये जो हमने गौरी शंकर बनाए हैं, पार्थिव शिवलिंग बनाया है, इसका विसर्जन कर देते हैं। विसर्जन आसपास में कहीं भी नदी तालाब कुएं में, नदी तालाब में करा जाता है, और या फिर नदी तालाब ना हो तो गड्ढा खोद के कम से कम तीन से चार फीट का गड्ढा खोद के वहाँ पे सभी पूजन सामग्री रख के इसका विसर्जन करा जाता है। इस प्रकार श्रद्धा और भक्ति के साथ हरतालिका तीज व्रत का पूजन अर्चन करने से आपके पति की दीर्घायु होती है, घर में सुख सौभाग्य की वृद्धि होती है।
तो दोस्तों, यदि आज का वीडियो आपको अच्छा लगा है तो माता रानी का नाम अवश्य कमेंट सेक्शन में लिखिए और वीडियो को लाइक करिए, चैनल सब्सक्राइब करिए। neeta vikram चैनल से जुड़े रहने के लिए आप सबका धन्यवाद। दोस्तों, आप सबको यदि किसी भी प्रकार का ज्योतिषीय सहायता चाहिए, कोई कंसल्टेशन चाहिए तो आप neeta vikram चैनल पे अपना कंसल्टेशन आज ही बुक कराएं। वीडियो के नीचे पहले कमेंट सेक्शन में मैं अपना व्हाट्सअप नंबर दे रही हूँ, आप अपना कंसल्टेशन बुक कराएं। आपके जीवन में यदि किसी भी प्रकार की समस्या चल रही है तो उस समस्या का निवारण आप ज्योतिषीय सहायता लेके कर सकते हैं। आगे आने वाले सभी वीडियोस देखते रहने के लिए neeta vikram चैनल से जुड़े रहें। तब तक के लिए जय माता रानी। सदैव प्रसन्न रहें, खुश रहें।